तो फाइनली ढूंढ लिया आपने? हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा हरियाणा बोर्ड क्लास 9 साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस 2023 के लिए। कंप्लीट साइंस के कराएंगे छोटे बड़े सारे क्वेश्चंस। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL class. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, अगर क्लास 9 साइंस के आपको इंपॉर्टेंट एमसीक्यू और क्वेश्चंस वगैरह की वीडियोस देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में पहला ही लिंक है आपको, तो वहां पर सारी वीडियोस अवेलेबल हो जाएंगी और बाकी के अपकमिंग जो एग्जाम है उसकी वीडियोस भी उसी Playlist में मिलेंगी। और अगर ये सारी चीज़ें आपको अर्ली एक्सेस चाहिए, मतलब जैसे वीडियो लेट आ जाती है कई बार, तो अगर आपको पहले देखना है, लिखा हुआ अवेलेबल है वेबसाइट के ऊपर CCL Chapter dot com. इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सेक्शन में जाना है तुमको, वहाँ पर मिल जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट को ऑलरेडी पता है इस वेबसाइट के बारे में और वो वहाँ पर जाकर चेक भी कर लेते हैं। कुछ एक स्टूडेंट को नहीं पता है, उनको बताना पड़ता है, ठीक है। चलो अब शुरू करते हैं क्वेश्चन को। ए, एक तो पहले आपको जो है बता देता हूँ कि आपका पेपर, आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। पेपर जो है ना बहुत ईजी आएगा, ऐसे कोई मुश्किल पेपर नहीं आएगा। वो अलग बात है कि आपको बिल्कुल साइंस नहीं आती है, एक भी नहीं आता साइंस का, तो फिर तो क्या ही कह सकता हूँ मैं। लेकिन पेपर बहुत ईजी आएगा, बड़ा क्वेश्चन नहीं आएगा कोई खास, मतलब बड़ा क्वेश्चन का मतलब बहुत सारा लिखना होता है वैसे टाइप का नहीं आएगा। छोटे छोटे क्वेश्चन मिला के ही 5 नंबर के क्वेश्चन बनाए जाएंगे। अब आप में से कुछ स्टूडेंट ये सोच रहे होंगे कि सर 6 नंबर का आ गया, 6 नंबर के क्वेश्चन आएंगे तो उनका क्या रहेगा, कैसे सीन रहेगा। देखो ये जो 5 नंबर के मैंने लिख रखे हैं ना, 5 नंबर के या 6 नंबर के, यानी बेसिकली लॉन्ग क्वेश्चन जो है 6 नंबर के भी यही क्वेश्चन है, 5 नंबर के भी सारे मिक्स है ये 5 और 6 मतलब बड़ी रेंज वाले क्वेश्चन, ठीक है। तो ये सारे अवेलेबल हैं यहाँ पे। जैसे ये वाला क्वेश्चन है 6 नंबर का, एक के नंबर का एक पॉइंट है हमारा, तो ऐसे मिक्स कर दिया मैंने 5 नंबर की रेंज में ही, क्योंकि ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं थे, ठीक है। चलो अब समझते हैं क्वेश्चंस कैसे हैं। और हाँ, एक और चीज़, रिलेटेड टॉपिक जरूर कर लेना, जो कि मैं बता दूंगा वीडियो में साथ में कि क्या-क्या चीज़ें हैं आपको पढ़नी है अपनी बुक से, ठीक है। तो वो चीज़ें भी साथ में पढ़ लेना। पेपर आपका बाहर से नहीं आएगा अलग से, मतलब डिफिकल्ट पेपर नहीं आएगा, बिल्कुल ईजी रहेगा अगर आपने पढ़ा होगा तो। पहला क्वेश्चन है define and explain molecular formula and write molecular formula of the following compound. तो हमको क्या लिखना है, पहले तो एक्सप्लेन करना है इनका मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या है। देखो हमें ये नहीं करना कि इनका मॉलिक्यूलर फार्मूला, पहले बताना है what is molecular formula, ठीक है। डेफिनेशन होती है एक, वो याद कर, वो बतानी है। उसके बाद में मॉलिक्यूलर फार्मूला इन कंपाउंड का लिख के दिखाना है। जैसे सोडियम ऑक्साइड का लिखना है, एन ए ओ बोलते हैं जिसको हम, सोडियम सल्फा-, सल्फाइड का लिखना है, एल्यूमिनियम सल्फेट का लिखना है, मैग्नीशियम ऑक्साइड। देखो ऑक्साइड वाला सबसे आसान है, एम, मैग्नीशियम पता होना चाहिए M G O, aluminium oxide A L O. तो ऐसे जो है ये बहुत आसान है ऑक्साइड वगैरह लिखने तो। और ये जो है ना सभी के आपको क्रॉस चेक कर लेना एक बार, इनमें भी कोई डाउट वगैरह ना हो। तो देखो मैंने आपको राउंड आइडिया दिया, बस ये, ये जो क्वेश्चंस है ये वाले के आपको जो है इनके ऑक्साइड वगैरह के फॉर्मूले अगर आपकी बुक में और भी हैं दो चार, तो उनको पढ़ लेना, पेपर में चांसेस बहुत ज़्यादा है इनके आने के, ठीक है, केमिस्ट्री वाले पोर्शन में।
अब दूसरा जो क्वेश्चन है वह मोलिकुलर मास बताना है, और मोलिकुलर मास के लिए आपको मोलिकुलर का मास निकालना आना चाहिए। कैसे निकालते हैं, सबसे आसान है भाई, कुछ भी नहीं करना। सभी जो एटम्स है, एटम्स है ना जितने भी, सभी को एटम्स का जो मास है, मास नंबर होता है ना, उसको सारों को जोड़ दो और वो होता है मोलिकुलर मास, ठीक है। अब देखो जैसे Z N C O three, अब ये गड़बड़ नहीं करनी, जेड एन का इन्होंने खुद दे दिया है पैंसठ पॉइंट जीरो चार, जीरो चार भी सही से लिखना है, ठीक है। प्लस में जिंक का हो गया, कार्बन का लिखना है, कार्बन का है बारह पॉइंट जीरो चार, इन्होंने इसीलिए दिया है ताकि तुम गलत सलत ना टेप दो, ठीक है। बारह पॉइंट जीरो चार प्लस में ओ थ्री, अब ओ थ्री का मतलब है ऑक्सीजन का आइन में ऑक्सीजन नहीं थी क्या, ऑक्सीजन का होता है सोलह वैसे, ठीक है, पता होना चाहिए। ये देखा, देखो ये रहा, तो तीन गुणा में सोलह पॉइंट जीरो चार, तीन क्यों कर रहे हैं हम, क्योंकि तीन है ना, ऑक्सीजन तीन दे रखी है ना, तो ऑक्सीजन तीन, तो इनको सारों को जोड़ दो, इज इक्वल टू जो भी आएगा वो आपका आंसर रहेगा। वैसे ही जिंक ऑक्साइड का मतलब पैंसठ में और ये सोलह, सोलह में जोड़ दो और वो आंसर रहेगा। वैसे करके आपको सारों का लिखना है। और ये सेम क्वेश्चन जैसे तुमने एक का जोड़ के लिख दिया तो एक नंबर बनेगा, पांचों को लिख दिया पांच नंबर, भाई फ्री के है। देखो इसमें आपको कुछ माथा फोड़ी वाला काम नहीं है, सारा कुछ इन्होंने खुद ही दे रखा था हमको, और ऐसे प्यारे प्यारे क्वेश्चन आपको मिलते हैं एग्जाम में। आपकी सोच के ऊपर आपको पता है या नहीं पता है, बस। Describe the role of epidermis in plant, तो ये रोल क्या है इनका एपिडर्मिस का प्लांट्स के अंदर वो बताना है हमको। स्ट्रक्चर एंड फंक्शनल फंक्शंस बताने हैं areolar and cartilage connective tissues के। Diagrammatically show the difference between three type of muscle fibre. Muscle fibre को जो है डायग्राम वगैरह भी बना देना अगर डायग्राम हो तो। डायग्राम पेंसिल से बनाना है, पेन से नहीं बनाना है, ठीक है। तो तीन टाइप के जो है मसल फाइबर के बारे में आपको एक्सप्लेन आउट करना है, यहाँ पे डिफरेंस बताना है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और कई बार पूछा जा चुका है, ठीक है। अब एक बार जो है क्वेश्चन का जो एग्जामिनर था या कुछ भी कह लो, उसका मूड बना कि भैया चलो एक अजीब सा पर्सन देते हैं जिसको देख के बच्चे डर के डर जाएं बिल्कुल से, लेकिन डरना नहीं है आपको, बहुत ही आसान है, ठीक है। कैसे करना है देखो, कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल. इसमें आपको atomic number, atomic mass, number of proton, number of neutron, number of electron, ये चीजें दे रखी है। किसी के जो है एटॉमिक नंबर दे दिया, अरे नंबर क्या लिखा भाई, N U M B R, ठीक है। तो देखो एटॉमिक नंबर दे दिया सोलह, सोलह किसका एटॉमिक नंबर है वो आपको पता होना चाहिए, जिसका भी है उसका मास नंबर हमको दे दिया। प्रोटॉन बता दो, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन बराबर होते हैं, मतलब majority of the time, majority लगभग लगभग नहीं, लगभग लगभग नहीं, हर बार, ठीक है, सौ परसेंट टाइम। ये एटॉमिक जो नंबर है यही इतने ही प्रोटॉन होते हैं, मतलब सोलह यहाँ पे भर दो। न्यूट्रॉन कितने होते हैं, ये भी ये सोलह ही होते होंगे शायद, फिक्स ही होते हैं ऑलमोस्ट, शायद बराबर ही होता है सारा कुछ इनमें। तो वो चीज़ आपको बतानी है बस। यहाँ पे सबका किसी का कुछ दे दिया, आधी चीज़ें दी हैं आधी नहीं दी है, तो आपको बस उसके बारे में पता होना चाहिए और आप भर दोगे इनको, ठीक है। ये टेबल भर के देख लेनी है, कुछ आइडिया लग जाएगा आपको।
अब आप बोलोगे सर एक बात बताओ, पाँच नंबर में इतने से ही क्वेश्चन आएंगे क्या पूरे पेपर में? देखो आपका जो पेपर है उसमें जो बड़े क्वेश्चन आएंगे वो एक्चुअल में बड़े क्वेश्चन नहीं आएंगे, ठीक है। दो दो नंबर के तीन क्वेश्चन मिला दिए, दो इंटू तीन करके छः नंबर बना दिए, या फिर तीन प्लस तीन करके दे दिए, या फिर जो है तीन प्लस दो प्लस एक कर दिया, या तीन प्लस दो करके दे दिए, है ना, ये दो प्लस दो प्लस एक, ऐसे करके आपको एक पाँच नंबर का क्वेश्चन जुगाड़बाजी करके दिया जाएगा। इसके लिए आपको ध्यान ये रखना है, छोटे क्वेश्चन पहले करने हैं, पहले याद करने हैं। ये तो पाँच सात क्वेश्चन है, जल्दी से पढ़ लोगे तुम, ठीक है। अब देखते हैं फोर मार्क्स के क्वेश्चंस। फोर मार्क्स के क्वेश्चन में what do you mean by buoyancy. Buoyancy सबको पता होगी, है ना, नहीं पता तो मैं बता देता हूँ। देखो हाँ, एक लिक्विड होता है, लिक्विड में तुम कुछ कुछ भी डाल देते हो तो जो लिक्विड में जब तुमने डाला तो वो एक अपवर्ड फोर्स लगाता है, उसको हम कहते हैं ब्यूओएनसी, ठीक है, समझ गए। अब Volume of 50 gram of substance is 20 centimeter cube. If the density of water is 1 gram per centimeter cube, will the substance float or sink? तो हमको ये बताना है कि जो सब्सटेंस है ना, देखो कुल मिला के होता क्या है, दो चीजें होती है, एक तो नीचे वाली, एक जो फेंकी गई है उसके अंदर वो डूबेगी या नहीं डूबेगी। अगर ये वाले की जो डेंसिटी है वो ज़्यादा है इसके ऊपर वाले की कंपैरेटिवली, तो मतलब ऊपर वाला हल्का है बेसिकली, तो वो तैरने लगेगा, अगर वो उससे ज़्यादा जा रही है तो वो डूब जाएगा, बस ये होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो जैसे सब्सटेंस है पचास ग्राम का और इसको जो है बीस सेंटीमीटर क्यूब में जो है इसकी जो है डेंसिटी दे रखी है हमको, और यहाँ पे है एक ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, तो इसके हिसाब से आपको बताना है क्या ये डूब जाएगा या तैरता फिरेगा। कैरेक्टरिस्टिक्स बतानी है आपको फाइलम एनिलिडा की। एक्सप्लेन द एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल साथ में जरूर याद करने हैं इन चीज़ों के। एटॉमिक नंबर क्या होता है? एटॉमिक नंबर सबको पता है भाई क्या होता है एटॉमिक नंबर, किसी को नहीं पता हो तो बता दो भाई, इतना आसान सा क्वेश्चन है, गाइड से याद कर लेना। एटॉमिक नंबर, सिर्फ एटॉमिक नंबर याद नहीं करने, बता दे रहा हूँ तुमको क्या क्या एडिशनल याद करना है इसके साथ में। एटॉमिक नंबर क्या होता है, मास नंबर क्या होता है, आइसोटोप्स क्या होते हैं। देखो आइसोटोप तो इन्होंने दे भी रखा था, आइसोबार्स भी होता है एक चीज़ है ना, तो आइसोबार्स क्या होते हैं ये भी साथ में पढ़ लेना, ये चार चीज़ें तो आपको पढ़नी है, ठीक है। Write the four difference between the amphibian and reptile. ये जो है दो टाइप के एनिमल्स होते हैं और ये जो है ना इनके बारे में क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आ रहा है, ये वाला सेम क्वेश्चन, तो इसको अच्छे से कर लेना। चार डिफरेंस आपको बताने हैं, जरूरी नहीं है कि एग्जाम में चार ही पूछे, आपसे दो भी पूछ सकते हैं, तीन भी पूछ सकते हैं, घबराना नहीं है। चार डिफरेंस कम से कम आपको पता होने चाहिए। और जब भी डिफरेंस लिखोगे नोटबुक में तो चार डिफरेंस लिखोगे, एक साइड में लिखना एम्फीबियन, एक साइड में लिखना रेप्टाइल पेपर में, और ऐसे करके एक पॉइंट, दो, तीन और चार, दोनों के चार चार पॉइंट आपको पता होने चाहिए, ठीक है। कहीं तुम टोटल में चार याद मत करना, दोनों के चार चार याद करने हैं।
न्यूरॉन का डायग्राम याद कर लेना। न्यूरॉन तो बहुत आसान है, एक वो बिंदु सा बना, वैसे पूंछे सी निकाल दो उसकी, मतलब इतनी गंदी पूंछे नहीं निकालनी, थोड़ा पेंसिल से बनाना अच्छा सुंदर सा, ठीक है। ये वाला डायग्राम होता है न्यूरॉन का, ये डेंड्राइट वेंड्राइट छाप देनी है तो ये न्यूक्लियस वगैरह हो जाता है इसका। ये वाला डायग्राम आपको बना के आना है वहाँ पे और अच्छे से कर लेना, इनके नाम ही याद करने हैं सारे अच्छे से बिल्कुल, ठीक है। ये देखो ये आ गया, आइसो नम, मास नंबर पूछ लिया, आइसो बार पूछ लिया, तो ऐसे करके जो है ना अलग अलग से पूछे जा रहे हैं। इसीलिए मैं कह रहा था, पहले ही बता दिया था कि atomic number, mass number, isobar, isotope, ये डेफिनेशन इनकी पढ़ लेना और साथ में एग्जाम्पल्स जरूर पढ़ने हैं, कहीं तुम एग्जाम्पल पढ़ के ना जाओ फिर पंगे हो रहे हैं वहाँ पे, ठीक है। एग्जाम्पल भी साथ में पढ़ के जाने हैं, कम से कम दो दो एग्जाम्पल याद कर लेना दोनों के, ठीक है, मतलब हर एक केस के। Two girl each of weight 200 newton, दो, दो लड़कियां हैं, दोनों का वेट है नौ, दो सौ न्यूटन, 200 न्यूटन का वेट है उनका। अब आप बोलोगे भाई सर ऐसा कैसे होता है, किलो में होता है वेट, तो न्यूटन में कब से आने लग गया? न्यूटन में भी होता है अगर आपने पढ़ा हो तो ढंग से। Climb up a rope through a height of 4 metre, एक रस्सी पर चढ़ रही है वो ऊपर 4 मीटर की हाइट पे है। आठ ए टेक ए, दो लड़कियां ना, ए और बी नाम रख दिया इन्होंने। A take 10 second while B take 30 second. A जो लड़की है वो जो है 200 न्यूटन की है, लेकिन वो 10 सेकंड में चढ़ गई, बी वाली 30 सेकंड में चढ़ी। To accomplish this task what is the power expended by each girl, तो हर एक गर्ल ने कितनी पावर एक्सपेंड करी उसके ऊपर, तो वो हमको यहाँ पे बताना है। फॉर्मूला लगा और निकल जाएगा, ठीक है। इसमें जो है वैल्यूज बदली जा सकती है, तो सारे सोल्व क्वेश्चंस वगैरह ना सोल्व करके देखने आपको, ठीक है। ऐसा नहीं है कि छोड़ के भाग गए, सोल्व करके देखो, न्यूमेरिकल आएंगे आपके पेपर में और आपको आसान है वो। अगर तुम ये न्यूमेरिकल कर लोगे ना तो न्यूमेरिकल बाहर से नहीं लगेगा, अजीब सा नहीं लगेगा आपको, ठीक है। आपकी बुक में सारे न्यूमेरिकल्स अवेलेबल हैं, वो चेक कर लो, ठीक है। A ball thrown up vertically return to the corner thrower after 6 second. एक बंदा है नीचे खड़ा हुआ, बॉल ऊपर फेंकता है ऊपर आसमान में, और 6 सेकंड बाद वो बॉल नीचे उसके पास आ जाती है। अब हमें बताना है the velocity with which it was thrown up, velocity बतानी है कितनी स्पीड से उसको ऊपर फेंका गया। अब यहाँ पे एक चीज ध्यान देना, तो ये तुमको ऐसा क्वेश्चन दे रहे हैं क्योंकि तुमको ग्रेविटी की वैल्यू पता होनी चाहिए, जो कि होती है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अगर ये नहीं पता तो तुम नहीं निकाल पाओगे, दिक्कत आएगी, तो ये तुम्हें याद होनी चाहिए और साथ में फिर फॉर्मूला लगा और सारों का निकाल दो। मैक्सिमम हाइट कितनी जाएगी और पोजीशन आफ्टर 4 सेकंड, 4 सेकंड, ये 4 की बजाय 3 2 5 कुछ भी कर सकते हैं, कितनी सेकंड में वो कितनी दूर पहुंची हुई होगी। A stone is thrown vertically upward with the initial velocity 40 meter per second. एक जो है पत्थर को ऊपर आसमान में फेंका जाता है 40 मीटर पर सेकंड की स्पीड से, इनिशियल वेलोसिटी से, ठीक है, जिसको हम यू कहते हैं। यो, ये फार्मूला पता है ना, v is equal to U plus A T वाला, तो ये वाले में यू दे रखा है हमको। Find the maximum displacement and the total distance covered by the stone. अगर ग्रेविटी 10 है, राउंड फिगर बना, बना दी इन्होंने, अगर ग्रेविटी 10 है तो उसके हिसाब से निकाल के देखो।
Find the energy in kilowatt hour, ये बहुत क्वेश्चन आ रहा है, ये वाला क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछ रहे हैं न्यूमेरिकल में Physics वाले पोर्शन से। ये हमसे पूछ रहे हैं कि find the energy in kilowatt hour. Kilowatt hour क्या होता है पता है ना आपको, 1000 वाट, ठीक है, 1000 वाट, तो उसको हम किलोवाट आवर, एक किलोवाट आवर कहते हैं, ठीक है। अब consumed in 10 hour by 4 devices of power 500 watt each. अगर एक डिवाइस है जो 500 वाट खाता है, ऐसे 4 डिवाइस लगा रखे हैं 10 घंटे के लिए, तो उनकी पावर कंजम्पशन कितनी रहेगी वो बताना। बहुत आसान है, आराम से बता दोगे तुम, कई बार आ चुका है और हो सकता है एनसीईआरटी की टेक्सचुअल बुक में ही आपको ये क्वेश्चन मिल जाए, जहां तक मुझे चांस लग रहे हैं मिलना चाहिए ऐसा क्वेश्चन, ठीक है। How are solution या फिर गाइड वगैरह जहां से करना भाई कर लो, फॉर्मूला लगाना बस, फॉर्मूला नहीं भी लगाओगे तो भी काम बन जाएगा देसी जुगाड़ करके भी, बट फॉर्मूला लगाओगे तो भी ईजी रहेगा, मुश्किल नहीं है, बहुत आसान न्यूमेरिकल है। How are solution, suspension and colloid different from each other, ये तीनों चीज़ें एक दूसरे से कैसे अलग हैं। अब देखते हैं 3 मार्क्स के question. Why it is difficult to hold a school bag having a strap made of a thin and strong string. तो देखो ये कह रहे हैं कि अगर उसकी जो स्ट्रैप है वो पतली है, मतलब जैसे होता है ना कि हमारे स्कूल के थैले एक तो मोटी पट्टियां होती है पकड़ने के लिए, एक पतली पट्टी है, तो पतली पट्टी में जो है हमें ज़्यादा डिफिकल्टी क्यों होती है, क्योंकि उसका प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है, है ना, तो उसका सरफेस एरिया कम हो जाता है और प्रेशर बढ़ जाता है। वो लॉजिक आपको देना है यहाँ पे बस, और कोई अलग चीज़ नहीं, अलग तीस मार खा नहीं बनना, ठीक है। मतलब सरफेस एरिया घटने की वजह से प्रेशर बढ़ जाता है वेट की वजह से, तो जो है उस वजह से पूरा मामला गड़बड़ा जाता है। फॉर्मूला लिख के दिखा देना उनको बल्कि साथ में, ठीक है, और बता देना कि ऐसा हुआ तो ऐसा हो सकता है। डिफाइन वेट, वेट क्या होती है, यूनिट क्या है वेट की, वेट की यूनिट क्या होती है, किलोग्राम, वैसे हम न्यूटन भी देते हैं, दोनों यूनिट बता सकते हो कि ये, ये यूनिट होती है। Name the following tissue that store fat in our body, वो कौन सा टिश्यू है जो फैट स्टोर करता है, connective tissue with a fluid matrix, tissue present in the brain, brain में होते हैं न्यूरॉन्स वगैरह होते हैं शायद से, I think so. इनको पढ़ लेना, एक एक नंबर के एक एक डेफिनेशन, ठीक है। Define the term time period, amplitude, ये अच्छा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, पढ़ लेना। टाइम पीरियड क्या होता है, एम्पलीट्यूड क्या होता है, साथ में इसके साथ में सुन लो, टाइम, टाइम, ये टाइम पीरियड, एम्पलीट्यूड, फ्रीक्वेंसी क्या होती है, वेवलेंथ क्या होती है, ये सारी चीजें आपको डेफिनेशन इनकी पढ़ लेनी है, ठीक है ना। List any 3 human activities which would lead to an increase in the carbon dioxide conduct of air. तो हमें 3 ह्यूमन एक्टिविटी बतानी है जिसकी वजह से हम कार्बन डाइऑक्साइड बनती है, यहाँ पे इंक्रीज हो रही है। What are ion and polyatomic ion, ion क्या होते हैं, पॉलीएटॉमिक आयन क्या होते हैं, ये अलग अलग से भी पूछ सकते हैं। हो सकता है आपसे पूछे what are ion, 2 number में पूछ ले, what are polyatomic ion ऐसे करके पूछ ले, तो आपको डरना नहीं है। आपने अगर सारे क्वेश्चन जो मैंने प्रोवाइड कराए हैं, अगर ये सारे क्वेश्चन कर लिए, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, बहुत लिमिटेड से क्वेश्चन है, अगर आप ये सारे क्वेश्चन कर लेते हो आपको आपका पेपर में लगभग 90 प्लस स्कोर जाएगा, ठीक है। इसकी टेंशन आपको नहीं लेनी है, पेपर ईजी आएगा, आपको पढ़ना है वो आपके ऊपर, आप पढ़ते कैसा हो आप, ठीक है ना। मैं रिलेटेड टॉपिक्स भी बता रहा हूँ, अगर रिलेटेड नहीं पढ़ के जाओगे हो सकता है रिलेटेड टॉपिक में से दे दे वो। Write 3 features of cardiac muscle, cardiac muscle होती है दिल के अंदर, उसके 3 फीचर बताने हमको, क्या है वो, क्या चीजें हैं।
For increasing production what is common in poultry, fishery and bee keeping. तो हमें प्रोडक्शन बढ़ाना है तो हमारे लिए कॉमन प्रैक्टिस क्या चीज़ें हम कर सकते हैं वहाँ पे वो बताना है। Motor car is moving with velocity 108 kilometre per hour. एक मोटर कार है जिसकी स्पीड दे रखी है, वेलोसिटी दे रखी है हमको 108 kilometre per hour. It take 4 second to stop after the brake are applied. जब इसको रोका जाता है 4 सेकंड इसको लग जाते हैं। फोर्स बताना है exerted by the brake on the motor car if the mass along with the passenger is हजार के जी। अगर जो कार का वजन है पूरा वो हजार के जी, हमको मास भी दे रखा है, वेलोसिटी भी दे रखी है और मोमेंटम, मोमेंटम का फॉर्मूला पता है ना, P is equal to M V, बस वही चीजें आपको करनी है। 4 सेकंड में ब्रेक लग रहा है, उसके हिसाब से एक दो फार्मूला और लगेगा और आपका आंसर निकल जाएगा, कोई मुश्किल नहीं है, बहुत आसान सा है। An object of mass 40 K G is raised to a height 5 metre. एक वजन है जो 40 किलो का है और उसको उठा दिया हमने 5 मीटर की हाइट पर अब, और about, above the ground. What is this potential energy? Potential energy का फॉर्मूला पता होगा तो तुम निकाल दोगे, नहीं तो तुम अटक जाओगे। If the object is allowed to fall, अगर उस ऑब्जेक्ट को वहां से छोड़ दिया जाता है, find its kinetic energy and what its half way down. Half way down भी बताना, काइनेटिक एनर्जी भी हमको बतानी है। अगर ग्रेविटी 10, ग्रेविटी की वैल्यू ध्यान रखना, अगर ये दे रहे हैं तुमको तो 10 लिखनी है, जो भी दे रखी है इन्होंने, नहीं दे रखी है तो 9.8 ये स्टैंडर्ड मानते हुए यही लेनी है तुमको, ठीक है, कहीं तुम फिर वहां पे 10 लिख के बैठ जाओ। Write 3 difference between mass of object and weight. Weight और मास ऑफ ऑब्जेक्ट के बीच में 3 डिफरेंस बताने हैं हमको। Give the name of the element present in the following compound. हमको जो है नाम बताने हैं। क्विक लाइम, क्विक लाइम शायद कैल्शियम ऑक्साइड को कहते हैं, I think so. Hydrogen bromide, तो hydrogen B R H B R शायद, शायद आई थिंक सो, देख लेना अपना क्रॉस चेक कर लेना इनके बारे में, इनके जो नाम वगैरह ना वो पढ़ लेना। क्विक लाइम किसको कहते हैं, लाइम सोडा वगैरह, पीओपी वगैरह, जो भी आपकी बुक में दे रखे हैं ना मेन मेन नाम से, जिनको मतलब अल्टरनेट नाम कुछ होता है उनका, तो वो वाले पढ़ लेना, एग्जाम में उनमें से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। ज़्यादा नहीं है आपकी बुक में, लगभग 10 से 15 के बीच में होंगे मैक्सिमम, बोल रहा हूँ मैं भी वो भी, ठीक है। तो उतने हैं बस, वो उनमें से पढ़ लेना, 2 या 3 नंबर का क्वेश्चन उनमें से आएगा। Write the chemical formula of the following. Chemical formula बताना मैग्नीशियम क्लोराइड का, यानी कि एम जी सी एल टू, ये फॉर्मूला इसका। कॉपर नाइट्रेट का बताना है, सी you copper nitrate का मेरे को भी ध्यान नहीं है अभी फिलहाल के लिए। हाइड्रोजन सल्फाइड का सी यू एन तो जुड़ेगा जरूर में, बट नाइट्रेट बनाने के लिए क्या बनाना मुझे नहीं पता, तो अपना बुक में चेक कर लेना, ठीक है। ये चीज़ें सारे क्वेश्चन करोगे तो दिक्कत नहीं आएगी आपको। हाइड्रोजन सल्फाइड का बताना है। Why are lysosomes known as suicidal bag? Lysosome को सुसाइडल बैग क्यों कहा जाता है? Make a comparison and write down ways in which plant cell are different from animal cell. हमको कंपैरिजन देना है प्लांट सेल कैसे एनिमल सेल से डिफरेंट होती है, डिफरेंस बताना है। ये 8th class में भी आपने करा था, शायद 8वां चैप्टर था आई थिंक सो, उसमें 8वां 9वां चैप्टर, उसमें बताया था ना कि प्लांट सेल में भैया वैक्यूल्स होते हैं, उसमें ये नहीं होते, उसमें वो होते हैं, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन कवर्ड, वही सारी चीज़ें बतानी है आपको सेम थी सेम से। अगर तुमने पहले पढ़ी है अब वापस से पढ़ी है तुमने, है ना। What is kinetic energy of object? Object की काइनेटिक एनर्जी क्या है, एक्सप्रेशन एंड यूनिट बतानी है काइनेटिक एनर्जी के लिए हमको। Write the 3 difference between parenchyma, collenchyma and sclerenchyma. तो इनके बीच में 3 डिफरेंस हमको बताने हैं।
डिफरेंशिएट बिटवीन इन तीनों के बीच में सेम आंसर है, लेकिन on the basis of cell wall, cell wall के बेस पे बताना है। पहले हमको ऐसे अपनी मर्जी से जो भी है वो बता सकते हैं। अब देखो टू मार्क्स के क्वेश्चन, टू मार्क्स के क्वेश्चन सबसे ज्यादा आते हैं आपके एग्जाम में। Calculate molar mass of the nitric acid. Nitric acid का मोलर मास यानी कि मोलिकुलर मास कह लो या मोलर मास एक ही चीज होती है ऑलमोस्ट। तो हमको वो निकालना है, हमको कंपाउंड भी दे रखा है एच एन ओ थ्री, इसका निकालना है। आपको बस पता होना चाहिए एटॉमिक मास क्या है इनका, हाइड्रोजन का कितना है, नाइट्रोजन का, ऑक्सीजन का, इनका पता होना चाहिए। मोलर मास दोनों का ऑलमोस्ट सेम ही लग रहा है मेरे को तो। कैलकुलेट द मोलिकुलर मास इनका बता दो भैया, C two H two, C L two इनका बता दो। आपको कम से कम जो है अट्ठारह या बीस, अगर थोड़ा रिस्क नहीं लेना तो पच्चीस भी जा सकते हो, लेकिन अट्ठारह से बीस तक तो, मतलब अट्ठारह से बीस, अट्ठारह उन्नीस बीस नहीं, एक से लेके, ठीक है, एक से लेके बीस तक कम से कम तुमको जो है पीरियोडिक टेबल के एलिमेंट्स का मास नंबर और एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए। अगर नहीं पता तो तुम्हारा पेपर तुम्हें केमिस्ट्री का हार्ड लगेगा, पता है तो आसान रहेगा। मास नंबर को एक्सप्लेन करो, मास नंबर क्या होता है, एग्जाम्पल्स भी देने हैं साथ में कुछ, ए, मतलब बताना, जैसे कि मास नंबर मैं बता दूं ऑक्सीजन का है, ऑक्सी-, आपको एग्जाम्पल में क्या दोगे, ऑक्सीजन का मास नंबर होता है सर सोलह, ठीक है, वैसे क्लोरीन का होता है कितना होता है चौंतीस या छत्तीस कुछ होता है शायद से, तो ऐसे मान I think so चौंतीस के आसपास ही होगा कुछ, चौंतीस पैंतीस के लमसम में, मतलब मेरे को भी ध्यान नहीं है, ऑक्सीजन का पक्का ध्यान है मेरे को, ठीक है। तो देखो ऐसे कुछ आपको बता सकते हो, हाइड्रोजन का दो तीन एग्जाम्पल दे दो बस, चिपका दो इनको। An object of mass fifteen kg is moving with uniform velocity four meter per second. एक ऑब्जेक्ट है जिसका वजन है पंद्रह केजी और वो वेलोसिटी ही दे रखी है उसकी चार metre per second. Kinetic energy possessed by object, kinetic energy का फॉर्मूला लगाओ और आंसर पाओ, बस कुछ नहीं करना इसमें। Find the energy possessed by object ten K G when it is height six metre above the ground. तो हमको क्या बताना है, एनर्जी बतानी है, पोजेस्ड कर, जो एनर्जी है इसके पास में, छः मीटर के हाइट पे दस किलो का वजन है, ग्रेविटी हमको दी गई है। Define average power, average power क्या होती है, पावर क्या होती है और इसकी यूनिट क्या है। What is power, एक वाट ऑफ पावर, डिफाइन एक वाट पावर कितनी होती है, मतलब बेसिकली वो बताना है दोनों का। देखो ये वाला तो दोनों में सेम ही लिखना है, इसमें यूनिट पता होनी चाहिए, इसमें वाट पावर बतानी है। आप bulb consume 500 joule of electrical energy in 10 second, what is power. तो अगर एक बल्ब है जो 500 जूल, एक और ध्यान रखना यूनिट्स में गड़बड़ मत करना कि जूल को तुम्हें बदलना आना चाहिए, जूल को वाट में, इनमें फलाने डिमक्के में, दो जो मेन स्टैंडर्ड यूनिट्स है उनमें लेके आना चाहिए, आना, आना चाहिए तुमको, ठीक है ना। तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है 10 सेकंड में वो चलाया जाता है, 500 जूल वो एनर्जी कंज्यूम करता है, तो उसके हिसाब से हमको बताना है इसकी पावर क्या है, क्या चला दिया हमने। What is ion, example भी हमको देने हैं। पॉलीएटॉमिक आयन क्या एग्जाम्पल देने हैं, ये सेम क्वेश्चन है जहाँ पे डिफरेंस पूछा जा रहा था, अब यहाँ पे अलग अलग से दिए गए हैं। Give two practical application of reflection of sound waves, तो दो फायदे बताओ रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड वेव का कहाँ पे हम इस्तेमाल करते हैं।
A porter lifts a luggage of 15 kg from the ground and put it on his head 1.5 metre above the ground. एक बंदा है 15 किलो के जो है सूटकेस को कह लो तुम अपने सिर पे उठा के रख लेता है डेढ़ मीटर की हाइट पे। Calculate work done by the him on the luggage. Work done बताना हमको, वर्क डन के हिसाब से फॉर्मूला लगाओ निकाल लो, ठीक है। इनको करके देखना, ऐसा नहीं है कि करके नहीं ट्राई नहीं करा तुमने, करके देखना है सोल्व, और इनके बेस पे ही तुमको न्यूमेरिकल मिलेगा एग्जाम में, ठीक है। हाँ वैल्यू बदल सकते हैं वो, ऐसा नहीं है कि पंद्रह का पंद्रह ही मिलेगा, बीस कर देंगे बस, वो बाकी चीज़ें सेम रहेंगी, तो वो कर सकते हैं। बस फॉर्मूला तुमको अगर तुमने निकाल के देखा होगा तुम गारंटीड वहाँ पे कर दोगे सोल्व, अगर नहीं निकाल के देखोगे तो तुम्हें दिक्कत आएगी फिर। Potential energy of freely falling object decreases progressively. तो क्या होता है, जब एक बॉडी है हाइट से गिर रही होती है तो ऊपर तो पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होती है, नीचे आते आते वो जीरो हो जाती है, और यहाँ पे नीचे मैक्सिमम क्या बढ़ने क्या लगती है, काइनेटिक एनर्जी, है ना। तो अब जो है यहाँ पे वही बोल रहे हैं कि डिक्रीज हो रही है। Does this violate the law of conservation of energy, why? तो क्या ये लॉ को वायलेट कर रही है? वो तो नहीं कर रही है, लेकिन रीजन हमको देना है। प्योर सब्सटेंस इनमें से छांटने हैं। प्योर का मतलब होता है जैसे कि hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, इनसे स्पेशल इनसे बना हुआ चीज है वो, ठीक है। वो छांटनी है हमको कि कौन से प्योर है। आइस, आइस क्या होता है, एच टू ओ, मिक्स है मसाला, दो चीजें है ना, आयरन एफ ई यानी कि आयरन, एच जी मरकरी। एक तो हमारा क्या क्या रहेगा इसमें से, आयरन हो जाएगा, मरकरी हो जाएगा। एयर में क्या है, बहुत सारी मिक्स है। शुगर में क्या क्या है, बहुत सारा मिक्स है। रिवर वाटर बहुत सारा मिक्स है। तो कुल मिला के दो हमारे यहाँ पे प्योर सब्सटेंस हो जाते हैं। What do you know about sublimation? Sublimation के बारे में तुम्हें क्या पता है? सब्लिमेशन तो आपको पढ़ना ही है, लेकिन उसके साथ में जो है कुछ और भी डेफिनेशन है इससे मिलती जुलती है ना। सब्लिमेशन के साथ में ऐसी सी ही है, इकट्ठी सी है वो सारी की सारी, तीन चार डेफिनेशन है, उन सारों को पढ़ लेना आपको, ठीक है। अभी मेरे को नाम ध्यान नहीं आ रहे, वो अजीब अजीब से नाम थे उनके, तो सारे पढ़ लेने हैं आपको, ठीक है। Arrange the following substance in order of increasing force of attracting between the particles. तो हमको जो है इनका जो है इंक्रीजिंग फोर्स के हिसाब से इनको अरेंज करना है, बस तीन चीज, ये चार चीजें है, पानी है, शुगर, ऑक्सीजन, क्लोरीन, ठीक है। एटॉमिक नंबर क्या है, विद एग्जांपल एक्सप्लेन करना है। देखो कैसे कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं। ऑक्सीजन साइकिल बता दो क्या है नेचर के अंदर, ड्रॉ करना मतलब छापना ऑक्सीजन साइकिल, मतलब कि आपको क्या छापना है, ऐसे छापना है, इधर की साइड बादल हो गए भैया, ठीक है, बारिश गिर गई, फिर पानी आ गया, यहाँ पे समंदर छाप दिया, ठीक है, ये वेपराइज हो गया, वेपराइज हो गया, लिख देना वेपराइज ऐसे करके नाम वगैरह दे देना साथ में। फिर क्लाउड बन गए, क्लाउड इधर आ गए, इधर से बढ़ गया, बस हो गया तुम्हारा। नहीं ऑक्सीजन नहीं है ये तो वाटर साइकिल छाप दिया भाई, अरे यार नशा कर दिया मैंने भी, वाटर साइकिल बना दिया है तो गलत cycle, sorry sorry sorry, oxygen cycle नहीं है ये, ये वाटर साइकिल है। ऑक्सीजन में आपको थोड़ा अलग प्रोसेस देना, पेड़ पौधे लगा के पेड़ ने कार्बन डाइऑक्साइड खींच ली, हमने छोड़ दी, वो वाला सिस्टम बनाना, ठीक है। तो ये जो है बहुत आसान है, कोई मुश्किल नहीं है, मैंने थोड़ा गलत पढ़ दिया, पढ़ा दिया आपको।
<laughs> चलो कोई ना, माफ़ करना, लेकिन कुछ पता ही चल गया तुमको। Write about composite fish culture, इसके बारे में बताना है। न्यूटन फर्स्ट लॉ, ये पढ़ लेना, न्यूटन का फर्स्ट लॉ और थर्ड लॉ बहुत काम का है। दो लॉ तो आपको पता होने चाहिए कम से कम, फर्स्ट लॉ ज़्यादा काम का है, इनर्शिया जिसको हम कहते हैं, तो इनर्शिया को पता होना चाहिए, डेफिनेशन, इनर्शिया के रूल्स, एप्लीकेशन, यूजेज वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं, वो पढ़ लेना अच्छे से। उसके बेस पे बहुत सारे क्वेश्चन मिलते हैं हमको। What is reason that, what is the reason that we can get the smell of perfume sitting several meter away? क्या रीजन होता है कि हमको जो है परफ्यूम की महक दूर तक आ जाती है? What is the difference between amphibian and reptile, इनके बीच में क्या डिफरेंस है? इन्फेक्शियस डिसीज क्या होती है, एग्जाम्पल्स भी देने हैं, एक एग्जाम्पल देना है हमको बस। Animal husbandry practices are beneficial for farmers, कैसे? What is pasturage and how it is related to honey production, ये कैसे उससे रिलेट करता है उसके बारे में बताना है। How are fish obtained, fish कैसे प्राप्त होती है, समंदर से भी मिलती है और हम इनलैंड प्रोडक्शन भी करते हैं, वो सारे सोर्सेज वगैरह ही बताने हैं आपको, दो तीन पॉइंट बना के लिख देने हैं। A train starting from railway station and moving with uniform acceleration, acceleration constant इनका मतलब यूनिफॉर्म है, एक जैसा है। Attains a speed of 40 kilometre per hour in 10 minute, 10 minute में इसकी इतनी स्पीड हो गई है उसकी। अब हमें उसका एक्सेलरेशन निकालना है, एक्सेलरेशन का फॉर्मूला लिखो तो, और उसके बाद में आपको जो है बस वैल्यू पुट करनी है और आपका काम हो जाएगा। A racing car has a uniform acceleration, उसकी स्पीड इतनी दे रखी है हमको, डिस्टेंस कवर करती है 10 सेकंड में और आफ्टर स्टार्ट, तो हमको क्या बताना है इसमें, व्हाट डिस्टेंस इट कवर. अच्छा 10 सेकंड में वो कितना डिस्टेंस कवर करेगी, हमको इसका डिस्टेंस निकालना है, टाइम दे रखा है और स्पीड दे मतलब एक्सेलरेशन दे रखा है, तो फॉर्मूला लगाओ निकाल लो, ठीक है, आसान ही है, कोई मुश्किल नहीं है ये। Bus decrease its speed from 80 to 60, initial speed उसकी 80 थी, फाइनल स्पीड उसकी अभी 60 और रखे 5 सेकंड में, एक्सेलरेशन बता दो बस का, यानी कि v is equal to U plus A T वाला लगा के काम निपटा दो, ठीक है। Why do we fall in the forward direction when the moving bus brake to stop and fall backward when it accelerate for rest? तो इसका रीजन है इनर्शिया। इनर्शिया मतलब कि हमारी बॉडी रेस्ट में है, वो पहले मूवमेंट में थी तो बस ने ब्रेक लगा दिया, लेकिन हमारी बॉडी अभी भी मूवमेंट में रहना चाह रही है और उस वजह से हम आगे गिरते हैं फिर पीछे, दोनों में सेम केस है, ठीक है ना। दूसरे में बस उल्टा है, वो हम मतलब पहले अब रेस्ट में थे और बस एकदम से चली तो हम मूवमेंट, हम रेस्ट में रहना चाह रहे लेकिन बस ने मूवमेंट दी तो इस वजह से हम पीछे की साइड गिरते हैं। डिफाइन एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन क्या होता है, यूनिट बतानी है, फॉर्मूला भी बताना है एक्सेलरेशन का। Acceleration velocity into velocity point time होता है ना शायद से, आई थिंक सो। देखो मेरे को कंफर्म नहीं है अभी, फॉर्मूले वगैरह मैं भूल गया हूँ यार, बहुत पहले पढ़े थे, ठीक है, बट हाँ आसान है, इतना मुश्किल नहीं है फॉर्मूले वगैरह याद करने, आसान आसान फॉर्मूले हैं, दो तीन है, मतलब आपको पता होना चाहिए फार्मूले के बारे में। फॉर्मूले पढ़ लेना, वर्क का फॉर्मूला पढ़ लेना, पावर का पढ़ लेना, एक्सेलरेशन का, वेलोसिटी का, इनका फार्मूले आपको पता होने चाहिए कम से कम इन चार चीज़ों के, ठीक है, ये पढ़ने हैं आपको अच्छे से।
इनके बेस पे न्यूमेरिकल भी आते हैं, डेफिनेशन भी आती है, अलग अलग चीज़ें आती रहती हैं। List any two reason why you would think that you are sick and ought to see a doctor. दो कारण देने हैं कि तुमको क्यों पता लगता है, कैसे पता लगता है कि तुम सोचते हो तुम बीमार हो, मतलब हमारे शरीर का टेम्परेचर बढ़ जाता है, वीकनेस आती है, वही सारी चीज़ें बतानी है आपको, दो रीजन देने हैं। What is kinetic energy of object, write an expression for kinetic energy of object. तो काइनेटिक एनर्जी क्या होती है उसके बारे में बताना है आप, आपको दोनों पढ़नी है, काइनेटिक भी पढ़नी है, पोटेंशियल भी पढ़नी है, दोनों के बारे में पढ़ना है ये चीज़ें, ठीक है। Write two difference between mixture and compound. Mixture और कंपाउंड के बीच में क्या डिफरेंस है, दो डिफरेंस हमको बताने हैं। मिक्सचर में क्या होता है, जो रेशो है वो मतलब हमें नहीं पता, कुछ भी मिल जाता है। कंपाउंड में हमें फिक्स रेशो पता होती है कि ये इतना है, ये इतना है, वो चीज़ें होती है। कॉमन से डिफरेंस, दो डिफरेंस बताने हैं। State any two condition essential for good health. Good health के लिए दो इसेंशियल कंडीशन जरूरी चीज़ें क्या है। What a carpet is beaten with the, sorry, when a carpet is beaten with stick, dust come out of it. Explain. इसमें भी आपका लगेगा इनर्शिया, यानी कि हमने डंडी मारी, जो बॉडी थी जिसमें डस्ट थी उसको डंडी मारी हमने, डंडी ये मार दी डंडी, ठीक है। अब डंडी जैसे ही मारेंगे तो ये जो गलीचा है, जो भी हमारा कारपेट है वो आगे भाग जाएगा, लेकिन जो डस्ट है वो रेस्ट में थी, ये भी रेस्ट में था, लेकिन हमने इसको मूवमेंट दी, लेकिन डस्ट को मूवमेंट नहीं मिली और उस वजह से वो वहीं पर नीचे गिर जाती है। और ये वो पूरा लॉजिक है इनर्शिया वाला, वो एक्सप्लेन करना आपको। अब बैटरी लाइट्स अ बल्ब, एक बैटरी जो है एक बल्ब को जला रही है। Describe the energy changes involve in the process. क्या क्या एनर्जी चेंजेस हो रही है, क्या क्या बदलाव आ रहे हैं। मतलब बैटरी है तो केमिकल से वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी बना रही है, इलेक्ट्रिकल से फिर वो बल्ब है तो इलेक्ट्रिकल से लाइट एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है, वो बताना बस आपको, ठीक है। फंक्शन बताने हैं न्यूक्लियस के, न्यूक्लियस का काम क्या होता है फंक्शन से। Two functions of stomata, stomata के फंक्शन, फंक्शंस ऑफ स्टोमेटा दोनों में सेम ही लिखना है। यहाँ पे बस मैंने दिखाने के लिए लिख दिया अलग से, यहाँ पे दो फंक्शन या फंक्शन दोनों चीजें एक ही हैं, आपको दो नहीं बल्कि तीन फंक्शन कम से कम याद करने हैं इसके। Two function of areolar connective tissue, two difference between prokaryotic cell and eukaryotic cell. आसान है ये तो बहुत ज़्यादा, तो इसकी डेफिनेशन मतलब दो डिफरेंस बताने हैं। वैसे दो की बजाय आपको कम से कम अगर बड़ा क्वेश्चन हो, अगर आपके पास पॉइंट्स अवेलेबल हो तो पाँच नंबर के हिसाब से भी कर लेना है। तीन नंबर का मुझे लग रहा है तीन नंबर के आसपास भी इस क्वेश्चन को दिया जा सकता है कम से कम, दो या तीन नंबर, दो का नंबर का तो है ही है शायद अभी, लेकिन तीन नंबर में भी दे सकते हैं क्वेश्चन को, और मूड बन गया तो पाँच में भी दे दें अगर पॉइंट्स अवेलेबल हुए इसके तो एक्स्ट्रा पॉइंट्स भी पढ़ लेना इस क्वेश्चन से, ठीक है। What precaution can you take in your school to reduce the incidence of infectious disease? तो तुम क्या कर सकते हो, सावधानियां, सावधानियां बतानी है। Why do you fall in the forward direction when a bus brakes in a stop? ये सेम है इनर्शिया वाला, इनर्शिया का लॉजिक समझ रखा होगा तो भाई किसी बहुत क्वेश्चन है इनर्शिया के बेस पे। Give two practical application of reflection of sound waves. दो फायदे, ये पहले भी आ चुका है और अभी वापस से आ गया, छूट गया है क्वेश्चन, रिपीट हो रहा है ये question. What are the various energy transmissions that occur when you are riding a cycle? Energy transmission बताने हैं कि हमारा शरीर जो है पहले क्या कर रहा है, पहले एनर्जी है हमारे पास में, उसको जो है मैकेन कौन सी एनर्जी को कौन सी एनर्जी में बदल रहा है, मैकेनिकल एनर्जी, वो वो अलग अलग टाइप की एनर्जी है ना, वो बताना पूरा प्रोसेस, कौन कौन सी बदली, क्या हुआ क्या नहीं।
Law of conservation of energy, हमको इसके बारे में लिखना है। ये सिंपल सा लॉ है, इसके अनुसार एक ही बात है, energy can neither be created nor be destroyed, वही बात है बस, ये इतना ही है बस, ठीक है। <laughs> What is, मतलब थोड़ा सा एक्स्ट्रा बता देना, बट सिंपल में इतना ही है। What is potential energy, देखो मैं बोल रहा था पोटेंशियल भी पूछ सकते हैं। दो एग्जांपल बता दो पोटेंशियल एनर्जी के। पोटेंशियल एनर्जी क्या फॉर्मूला बता दो इसका, फॉर्मूले तो करने हैं, काइनेटिक एनर्जी का भी करना है, पोटेंशियल, दोनों के फॉर्मूले याद कर लेने आपको। फॉर्मूले पे थोड़ा ध्यान देना, Physics वालों में काम के फॉर्मूले हैं, एग्जाम में पूछ रहे हैं उसके बेस पे। Why do we see water droplet on the outer space of glass containing ice cold water? तो हमें जो है ग्लास के बाहर पानी क्यों दिखता है? क्योंकि वो सराउंडिंग जो एयर है उसका टेम्परेचर डाउन हो जाता है और वो जो है वहाँ पे आके चिपक जाता है। वो पूरा लॉजिक देना है, लॉजिक देना हमको एक्चुअल में इसका। What is solution, solution क्या है, प्रॉपर्टी भी देनी है सॉल्यूशन की। What do you mean by mole, mole क्या होते हैं, एक मोल में कितनी वैल्यू होती है, six point zero two two into ten is to power twenty three एक मोल में होती है। और ये आपको मोल की डेफिनेशन भी बतानी है। Write the law of definite proportion, law बताना है। Number of moles in 40 gram of helium, helium के 40 ग्राम में कितने नंबर ऑफ मोल्स होंगे। मोल्स लिखा, मोल्स निकालने आपको आने चाहिए, उसके लिए बस आपको ज़्यादा कुछ पता भी नहीं चाहिए, हीलियम के बारे में पता होना चाहिए, हीलियम में क्या क्या है। देखो दो, दूसरा ही तो नंबर है, एटॉमिक नंबर तो दो ही है इसका, अब उसके रिगार्डिंग आप देख लो, इतना आसान सा है, कोई मुश्किल नहीं है। मोल निकालने का कंसेप्ट क्लियर होगा तो तुम्हें कोई दिक्कत नहीं आएगी, चाहे वो कोई सा भी आइटम पकड़ा दे फिर तुमको, और आने वाली क्लास में भी काम आएंगी चीज़ें। Which organ, organelle is known as power house of cell, जिसको हम कहते हैं mitochondria is called power house of cell. और इसको हम क्यों कहते हैं, क्योंकि ये पावर जनरेट करता है और हमें प्रोवाइड कराता है energy. State any two condition essential for being free of disease, दो कंडीशन बताओ कि जो जरूरी है हमें फ्री ऑफ डिसीज करने के लिए। What is soil erosion, soil erosion क्या है, मतलब मिट्टी है जो मिट्टी अपने आप कट कट के बह जाती है, उसी को हम कहते हैं soil erosion. Write two difference between the gymnosperm and angiosperm, इनके बीच में दो डिफरेंस बताना है। What is the criteria for classification as belonging to kingdom Monera and kingdom Protista, इन दोनों किंगडम्स के बारे में पढ़ लेना, क्लासिफिकेशन बतानी है हमको बस। Draw a diagram of smooth muscle, smooth muscle का डायग्राम छापना है। कार्बन साइकिल छाप के दिखाना है आपको। लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन, तो ये जो है ये बताना है कि ये क्या है। How does the water kept in the earthen pot, यानी जिसको मटका कहते हैं देसी स्टाइल में, becoming, become cool during summer, गर्मियों के टाइम में मटके में जो पानी रखते हैं वो ठंडा कैसे हो जाता है वो बताना है। तो वो कैसे काम करता है, मटके की जो मिट्टी है, मतलब मटका बना हुआ, उसके अंदर छोटे छोटे छेद होते हैं जो हमें दिखते नहीं है, और वो जो गर्मी है पानी के अंदर की उसको बाहर सरफेस पे लेके आता है और सरफेस से वेपराइज हो जाता है मटके के बाहर से वो चीज़, और उसकी वजह से पूरा मटके के अंदर का पानी ठंडा हो जाता है। तो ये पूरा फिनोमिना मैंने बता दिया है, लिखना आपके ऊपर है।
डिफाइन आइसोबार, देखो आइसोबार फिर से आ गया ये क्वेश्चन। ये अलग-अलग क्वेश्चन है क्योंकि कभी 2 मार्क्स में कभी 3 मार्क्स में ऐसे अलग-अलग पूछा गया है, तो मैंने अलग-अलग से लिख दिए हैं ताकि तुम याद करो। मैंने जो क्वेश्चंस दिए हैं ये बहुत काम के क्वेश्चन है। Write the distribution of electron in carbon and sodium atom. Electronic distribution बताना है। कार्बन का पहले एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए जो कि अच्छा है 2 और 4, ऐसे लिखना है, ठीक है। सोडियम का क्या है 11, 11 को कैसे लिखोगे 2 8 और 1, तो ये लिखना भाई कितना मुश्किल है यार, कुछ भी नहीं है, आसान है। What is why it is is it advice to tie any luggage kept on the roof of of है ये, ठीक है ना, of a bus with a rope. ये है इनर्शिया का पंगा। इनर्शिया यानी कि बस मूवमेंट में है और अगर हमने उसको रस्सी से नहीं बांधा तो वो सामान जो है ब्रेक लगाते ही वो मूवमेंट में होने की वजह से वो सामान बस से आगे कूद जाएगा, इसीलिए हम उसको रस्सी से बांधते हैं, ठीक है। लॉजिक देना आपको, इनर्शिया का लॉजिक बहुत खतरनाक है, बहुत जगह इस्तेमाल होता है, इनर्शिया जरूर अच्छे से कर लेना, ठीक है। टाइम पीरियड क्या है और एम्पलीट्यूड ऑफ साउंड वेव, मैंने बोला था कि सारी चीज़ें पढ़नी है उसकी, तो टाइम पीरियड भी, एम्पलीट्यूड भी, फ्रीक्वेंसी क्या होती है, वेवलेंथ क्या होती है, वो सारी चीज़ें पढ़नी है इसमें से तो आपको, ठीक है। Chemical formula of the following, calcium chloride का लिखा, लिखना आपको C A C L, C A C L two ऐसा कुछ होता हो शायद से, एल्यूमिनियम क्लोराइड का भी लिखना है। मतलब इसके जो है ना आपको ये फॉर्मूला बनाने वगैरह आते होंगे ना। अभी देखो मैं अभी फिलहाल तो भाई बिजी चल रहा हूँ और इतनी रिसर्च करके देखो अलग अलग सब्जेक्ट पढ़ाने में क्या होता है, हम भूल जाते हैं बहुत सारी चीज़ें, तो इस वजह से मैं फॉर्मूले वॉर्मूले भूल जाता हूँ। केमिस्ट्री वैसे थोड़ी मुश्किल पड़ती है, बट अगर आपको एटॉमिक नंबर पता है, देखो ये जो है ना, अगर आप में से किसी को नहीं पता फॉर्मूले कैसे लिखे जाते हैं तो वो बता देता हूँ मैं। जैसे कैल्शियम है, ठीक है, मैं सिंपल बताता हूँ छोटे वाले से आसान तरीके से, ठीक है। जैसे एक है Na, एक है Cl। पहले हमको इसकी वैलेंसी देखनी है, जैसे इसकी है पॉजिटिव, तो हम जो रिएक्शन कराएंगे ये जो है इसके साथ, ये नेगेटिव है क्योंकि इसको एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, इसको ये दे सकता है, तो Na और ये Cl बन जाएगा। मतलब दोनों ने इक्वल इक्वल बांट दिया, इसने अपना दे दिया, इसने ले लिया, और कुल मिला के दोनों 8 पे स्टेबल हो जाना चाहिए एलिमेंट, 2 8 या फिर दूसरा 8, ऐसे आ जाना चाहिए, 8 हो जाना चाहिए उसका, तब कंपाउंड सेटिस्फाई होगा। अब अगर हम इससे बोले कि Mg magnesium जिसके पास में 2 पॉजिटिव है यानी कि 2 फालतू इलेक्ट्रॉन है और उसको Cl से रिएक्शन करवानी है, तो वो MgCl नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि भाई इसको तो 2 इलेक्ट्रॉन देने हैं ना, तो 2 के लिए 2 ढूंढ के लाएगा Cl, तो वहां पे Cl के नीचे 2 लिख देंगे। वैसे ही जो है अलग अलग चीजों में, जैसे क्लोराइड वगैरह हम बुलाते हैं, क्लोराइड में Cl2 होता है वैसे तो, तो AlCl2 या इनका जो है इसका देखना इसकी वैलेंसी कितनी है। पहले तो एल्यूमिनियम का एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए, नंबर पता है तो उसके बाद में देख लो यहाँ पे 3 आएगा कि 2 आएगा कि क्या आएगा, फिर तुम बना सकते हो, कोई मुश्किल काम नहीं है, बहुत आसान है फॉर्मूले बनाना, ठीक है। पहले आते थे यार, मैंने पहले पढ़ा था बहुत डिटेल में, बट यार फिर टाइम के साथ भूल गया मैं भी यार, खोपड़ी में से निकल गए, है ना, चलता है यार ये चीज़ें, पहले मतलब काम नहीं आती ना, फिर भूलने लगते हैं हम लोग। Which of the following are chemical और फिजिकल चेंजेस, तो इनमें से केमिकल और फिजिकल चेंज क्या है? सबसे पहले कुकिंग ऑफ फूड, ये है मतलब बताना बस केमिकल है कि फिजिकल है। कुकिंग ऑफ फूड Chemical change. Melting of butter in a pan, butter पिघल गया, बस फिजिकल स्टेट बदली है ना, फिजिकल बदलाव दिख रहा है या फिजिकल में कुछ नहीं दिख रहा, अंदर अंदर हो रहा है, वो चीज़ें समझ जाओ बस तुम। मेल्टिंग पिघल गया, शेप बदल गई, मतलब physical change. Boiling of water to form steam, water बदल गया तो क्या चेंज हुआ, physical change. Burning of paper and wood, तो क्या हुआ, अंदर अंदर कुछ जल रहा है, धुआं निकल रहा, बन रहा है कुछ कुछ, तो वो केमिकल चेंज हो गया, ठीक है, समझ गए ना। केमिकल, केमिकल, फिजिकल, फिजिकल, आसान है ये, कुछ भी दे सकते हैं आपको छाटना, आप आराम से छाट दोगे इसको। तो name the technique to separate, technique बतानी है। बटर फ्रॉम कर्ड, इसको कहते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन वगैरह, ऐसा कुछ ही होता है शायद से। कैंपर फ्रॉम सोल्ट, इसमें भी जो है इनको कैसे अलग करेंगे, कौन सी टेक्निक हम इस्तेमाल करेंगे, उसका नाम बताना है आपको बस। Write down the name of the compound represented by the following. K two S O four, potassium sulphate या सल्फाइड या ऐसा ही कुछ बनाते होंगे, कैल्शियम क्लोराइड बनता हो शायद से ये। तो देखो मैं शायद से मैं इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि भाई मेरे को कंफर्म नहीं है, अपनी बुक में चेक कर लेना इन चीज़ों को, ठीक है, क्योंकि फिर तुम ये मत बोलना कि सर आपने बोला था हमने टेप दिया वहाँ पे, बुक में क्रॉस चेक जरूर करने हैं सारे क्वेश्चन आपको, ठीक है। Look at the activity listed below, कुछ एक्टिविटी है जो हमने नीचे लिख रखी है। Reason out whether or not work is done in the light of your understanding of the term work. Work का मतलब क्या होता है, work is equal to force into displacement, है ना। तो जो फोर्स है, फोर्स तो हम लगा ही लेंगे हर एक काम में, लेकिन हमें डिस्प्लेसमेंट देखने है, क्या डिस्प्लेसमेंट या मूवमेंट अपनी पोजीशन से कोई चीज डिसलोकेट हुई, अगर हुई तो वर्क डन है, नहीं तो नहीं है। अब देखो Suma is swimming in a pond, एक तालाब में तैर रही है वो, ठीक है। अब तालाब में क-, क्या वो दूर चली गई है, है ना, हो सकता है वो दूर गई हो, डिपेंड देखना है तुम्हें सोच समझ के कंडीशन पे कि क्या वो गई है, मूवमेंट हुई है उसकी, हुई है तो वर्क डन है, नहीं है तो नहीं है। Food grain are getting dried in the sun, धूप में सूख रहे हैं, कोई वर्क डन नहीं है क्योंकि वो पड़े हैं वहीं पे, है ना। And engine is pulling a train, एक इंजन ट्रेन को खींच रहा है, वो चल रहा है, आगे चल रहा है, तो ठीक है भैया काम कर रहा है वो। A sail boat is moving due to wind energy, wind energy की वजह से चल रही है, लेकिन वर्क तो हो रहा है ना, डिस्प्लेसमेंट हो रही है, फोर्स लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट हो रही है, काम हो रहा है, ठीक है। चलो ऐसे ही छाटना है। अब कुछ वन मार्क्स के क्वेश्चन देख लो, ये थोड़ी हेल्प करेंगे, ज्यादा नहीं आते, कभी-कभी दे देते हैं वन मार्क्स के क्वेश्चन आपको, ठीक है, एक आध क्वेश्चन देते हैं बस। Why is mosquito called vector, mosquito को वेक्टर क्यों कहते हैं। क्रोनिक डिसीज क्या है, आपको दोनों पढ़ लेने हैं, क्रोनिक भी और जो है छोटी डिसीज भी होती है ना एक, मतलब दो टाइप की है। क्रोनिक तो लंबी वाली होती है जो लंबे टाइम तक रहती है, एक छोटे वाली भी होती है, और वो दोनों की डेफिनेशन पढ़ लेनी है, दोनों के एक आध एग्जाम्पल भी कर लेने हैं आपको, ठीक है। Meaning of cell in Latin, Latin में सेल का क्या मतलब है वो बताना है। If K and L shell of atom are full then what would be the total number of electron in the atom. अगर के सेल, तुमको सेल का नंबर पता है ना, के एल एम एन पढ़ा होगा, पहली सेल में दो, दूसरी में आठ, तो कितने नंबर है, दस नंबर का, दस नंबर का एटम है, तो एटम का एटॉमिक नंबर पूछा ना हमसे, बस दस नंबर है बस, ठीक है। एटॉमिक नंबर क्या है, दस।
एग्जाम्पल देने हैं पोटेंशियल एनर्जी के। Write down Newton third law of motion. तीसरा लॉ क्या है? अगर तुमने किसी को चमाट मारा तो उस चमाट का दर्द तुम्हें भी होगा। Action is equal to reaction, ठीक है ना, वही है बस हमारा ये। What are the constituent of xylem, ये दोनों के पढ़ लेना। जाइलम का क्या काम होता है, फ्लोइम का क्या काम होता है। फ्लोइम जो है देखो ने, मैंने लिख दिया इसका आंसर इसीलिए, name the tissue that transport food in the plant. जो फूड ट्रांसपोर्ट करता है उसको कहते हैं फ्लोइम, और जो पानी वानी ट्रांसपोर्ट करता है उसको कहते हैं जाइलम। तो इसका मेन तो आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। Which tissue makes up the husk of coconut, कौन सा टिश्यू बनाता है वो बताना हमको। ये छोटे क्वेश्चन है, इनकी खास उम्मीदें मत करना कि ये जो नो क्वेश्चन मैंने लास्ट में दिया ना, इनसे ज़्यादा कुछ उम्मीदें मत रखना तुम। बट हाँ, ऊपर वाले सारे क्वेश्चंस आपको करने हैं, और अगर नहीं मन मान रहा तो ये नो क्वेश्चंस भी कर लेना, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर ये सारे क्वेश्चन कर लेते हो आपका जो है बहुत बढ़िया पेपर होगा। और न्यूमेरिकल में डरना नहीं है, ठीक है। जो न्यूमेरिकल मैंने दिए हैं उन्हीं के बेस पे न्यूमेरिकल आएगा। अगर तुम उन न्यूमेरिकल को सोल्व कर लेते हो तो अपकमिंग जो एग्जाम में न्यूमेरिकल होंगे वो भी आप सोल्व कर पाओगे, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी उनमें, ठीक है। तो I hope समझ में आ गया होगा, वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो भैया लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो जिसने अभी तक भी नहीं करा है, क्योंकि अपकमिंग वीडियोज इसी चैनल पर आने वाली है। और हो सकता है शायद अगले साल मैं साइंस पढ़ाने भी लग जाऊं, तो मूड की बात है यार, वो तो डिपेंड करता है कंडीशंस पे। बट जो भी है इस चैनल पे बहुत कुछ आने वाला है आपके regarding upcoming class Haryana board के लिए बहुत कुछ मिलेगा इस चैनल पे। अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो। चलो मिलते हैं नई वीडियो में। और हाँ, एमसीक्यू की वीडियो बना रखी है तो वो वाली वीडियो भी देख लेना, उसमें मैंने सारे एमसीक्यू प्रोवाइड करा दिए हैं जो कि आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं। तो Playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से देख लेना। और ये सारे क्वेश्चन वेबसाइट पे लिखे हुए तो वहाँ से इनको लिखे हुए भी कर सकते हो, आप चाहो तो वहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हो। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।